नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। ड्रैगन ने एलएसी पर बीस हजार जवान किए तैनात। भारत के साथ भरोसे लगातार तोड़ते हुए चीन ने पूर्वी लद्दाख की गलवान घाटी में वास्तविक नियंत्रण रेखा एलएसी पर पीपुल्स लिबरेशन आर्मी के करीब बीस हजार जवान को तैनात कर दिया है। उधर दूसरी ओर से खबर अभी आ रही है कि पाकिस्तान ने भी एलओसी पर बीस हजार जवानों को तैनात किया है। मीडिया में आ रही खबरों के अनुसार चीन अपने शिनजियांग में करीब 20 से बारह हजार जवानों को मुस्तैद किए हुए हैं, जो जरूरत पड़ने पर जल्द ही भारतीय सीमा के नज़दीक पहुंच सकते हैं। सरकारी सूत्रों के अनुसार बताया जा रहा है कि चीनी सेना ने जवानों को दो डिवीजन में करीब बीस हजार जवान को एलएसी के पूर्वी लद्दाख में तैनात किया है। वहीं एक डिवीजन को बैकअप के रूप में रखा है। झारखंड मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार 6 जुलाई तक रांची समेत आसपास के क्षेत्रों में बादल छाए रहेंगे, गरज के साथ हल्की बारिश, जबकि दो को मध्य दर्जे की बारिश की संभावना है। तीन चार जुलाई को दो या दो से अधिक बार गरज के साथ हल्की मध्यम बारिश हो सकती है। पाँच छः जुलाई को भी एक दो बार हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होगी। दसवीं बारहवीं रिजल्ट दो से तीन दिन में जारी। झारखंड बोर्ड जल्द ही मैट्रिक और इंटर के रिजल्ट जारी करेगा। उम्मीद की जा रही है कि दो से तीन दिनों के भीतर दसवीं और बारहवीं बोर्ड के रिजल्ट आ जाएं। झारखंड अधिविद्य परिषद के अध्यक्ष अरविंद कुमार सिंह ने पिछले दिनों खुद ही कहा था कि मैट्रिक और इंटर के रिजल्ट जुलाई के पहले सप्ताह में जारी कर दिए जाएंगे। जैक के वर्ष 2020 के रिजल्ट भी ऑनलाइन जारी होगी, जो www.jac.nic.in पर रिजल्ट देखे जा सकते हैं। झारखंड में आज 35 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो धनबाद से छः, पूर्वी सिंहभूम आठ, हजारीबाग पाँच, गढ़वा चार, पाकुड़ दो, रांची दो, साहिबगंज दो, दुमका एक, बोकारो एक, गुमला एक, खूंटी एक, गोड्डा एक, लोहरदगा से एक हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या पच्चीस सौ पच्चीस है, जबकि उन्नीस सौ इकतीस लोग स्वस्थ हुए और पंद्रह की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या छः लाख पाँच हज़ार दो सौ सोलह है, जबकि तीन लाख उनसठ हज़ार आठ सौ बानवे लोग स्वस्थ हुए और सत्रह हज़ार आठ सौ अड़तालीस की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस उन्नीस हज़ार चार सौ चौबीस मिले हैं। एक्टिव केस बोकारो ग्यारह, चतरा छः, देवघर दस, धनबाद बासठ, दुमका पाँच, पूर्वी सिंहभूम एक सौ उनहत्तर, गढ़वा दस, गिरिडीह दस, गोड्डा दो, गुमला छत्तीस, हजारीबाग अंठावन, जामताड़ा जीरो, खूंटी एक, कोडरमा पैंतीस, लातेहार एक, लोहरदगा तेरह, पाकुड़ तीन, पलामू दो, रामगढ़ छः, रांची पचपन, साहिबगंज दस, सरायकेला पैंतालीस, सिमडेगा आठ, पश्चिमी सिंहभूम सत्रह मरीज हैं। सरकारी स्कूलों में नामांकन प्रारंभ। सरकारी स्कूलों में कक्षा एक से बारहवीं तक नामांकन की प्रक्रिया एक जुलाई से शुरू हो गई है। इसमें जरूरी तैयारी भी कर ली गई है। हालांकि इस दौरान सख्त निर्देश दिए गए हैं कि इस दौरान स्कूलों में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया जाए। एक से पंद्रह जुलाई तक प्रवासी मजदूर के बच्चे और अब तक स्कूल न पहुंच पाने वाले बच्चे के सर्वेक्षण के साथ ही नामांकन का कार्य पूरा करने का लक्ष्य तय किया गया है।
शिक्षकों के ट्रांसफर में गड़बड़ी। राज्य के प्राथमिक से लेकर उच्च विद्यालय तक के शिक्षकों की स्थानांतरण प्रक्रिया जिला स्तर पर शुरू की गई है। नई शिक्षक स्थानांतरण नियमावली के तहत पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन होनी है। ट्रांसफर में पूरी पारदर्शिता बरतने को कहा गया है, पर राज्य के कई जिलों में नियमावली के प्रावधानों की अनदेखी कर शिक्षकों के ट्रांसफर की प्रक्रिया शुरू हो गई है। शिक्षक संघ ने इस पर आपत्ति जताई है और अखिल झारखंड प्राथमिक शिक्षक संघ ने इस संबंध में स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के सचिव को ज्ञापन सौंपा है। The great Indian tea and snacks के लिए कृतिका पांडे को राष्ट्रमंडल लघु कथा पुरस्कार। झारखंड की कृतिका पांडे को वर्ष 2020 का राष्ट्रमंडल लघु कथा पुरस्कार मिला है। इसके लिए मुख्यमंत्री Hemant Soren ने उन्हें बुधवार को ट्वीट करके बधाई दी। श्री सोरेन ने अपने ट्वीट में कहा, राष्ट्रमंडल का यह वैश्विक पुरस्कार जीतने पर रांची की कृतिका पांडे को हार्दिक शुभकामनाएँ। यह पुरस्कार राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों स्तरों पर इस बात का घोतक है कि झारखंड के युवा सभी क्षेत्रों में अपनी प्रतिभा का लोहा मनवा रहे हैं। आपको बता दें कि कृतिका को जून 2020 में एशिया क्षेत्र के लिए राष्ट्रमंडल लघु कथा पुरस्कार 2020 देने की घोषणा की गई। रांची के कृतिका पांडे को यह पुरस्कार उनकी कहानी the great Indian tea and snacks के लिए दिया गया है। संविदा पर नियुक्त कर्मियों को आठ सप्ताह में वेतन का आदेश, हाईकोर्ट। झारखंड हाईकोर्ट ने झारक्राफ्ट में संविदा पर नियुक्त किए गए कर्मियों को आठ सप्ताह के अंदर वेतन देने का आदेश दिया है। संविदा कर्मियों के बकाया भुगतान को लेकर दाखिला याचिका पर बुधवार को सुनवाई हुई। जस्टिस एस के द्विवेदी ने वादियों को झारक्राफ्ट एमडी के यहां आवेदन देने का आदेश दिया। कोर्ट ने एमडी से कहा कि उनके आवेदन पर विचार करके बकाया भुगतान की राशि आठ सप्ताह में दे। सत्रह चिकित्सक किए गए सम्मानित। डॉक्टर्स डे के मौके पर बुधवार को रिम्स के सत्रह चिकित्सक योद्धाओं के रूप में सम्मानित किए गए। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने वैसे चिकित्सकों की सूची तैयार की थी जो संक्रमण काल में सबसे अधिक मरीज की सेवा में डटे रहे। खुद अपने हाथों से वे सभी को सम्मानित किए। रिम्स में आयोजित इस कार्यक्रम में जूनियर डॉक्टर एसोसिएशन की ओर से ब्लड डोनेट कैंप और पौधारोपण कार्यक्रम का भी आयोजन किया गया। गढ़वा में प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना में फर्जीवाड़ा। गढ़वा जिला में प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत बनने वाले आवासों की मजदूरों के भुगतान में बड़ा घपला हुआ है। मामला गढ़वा जिला के रामकंडा प्रखंड की बिरजापुर पंचायत का है। आरोप है कि स्वयंसेवक अरुण कुमार ने मनरेगा के तहत पीएम आवास योजना में काम कर रहे मजदूरों के बदले अपने चहेते मजदूरों के नाम में डिमांड जारी किया और मजदूरी मद में जारी लाखों रुपए डकार गए। रांची के तमाड़ में नक्सलियों ने की पोस्टरबाजी। रांची जिला के तमाड़ थाना क्षेत्र अंतर्गत नक्सलियों ने कई जगह पर पोस्टरबाजी की है। नक्सलियों की ओर से किए गए पोस्टरबाजी में बीते 29 जून को देवानंद मुंडा की हत्या की जिम्मेदारी भी ली गई है। वहीं पोस्टरबाजी के बाद ग्रामीणों में दहशत का माहौल है। पुलिस ने सभी पोस्टर को जब्त कर लिया है और पूरे मामले की छानबीन कर रही है। मालूम हो कि देवानंद मुंडा पूर्व में माओवादी दस्ते का सदस्य था। वह मुख्य धारा में लौटकर पुलिस के लिए एसपीओ बना था।
थानों में मुंशी पद हटेंगे, जमादार संभालेंगे लेखन काम। झारखंड के थाने में अब मुंशी के पद पर सिपाही रैंक वाले नहीं रहेंगे, अब इस पद को जमादार संभालेंगे। जमादार ही थाने में लेखन कार्य करेंगे। पुलिस मुख्यालय ने इससे संबंधित आदेश सभी जिला के एसपी, एसएसपी, रेंज डीआईजी को दिया है। पुलिस मुख्यालय से मिली जानकारी के अनुसार थाने में लेखन कार्य में लगे सिपाही पर कई प्रकार के आरोप लगे रहे थे। इससे संबंधित शिकायतें पुलिस मुख्यालय में भी पहुंच रही थी। इन्हीं शिकायतों के बाद पुलिस ने ऐसा कदम उठाया है। रामगढ़ में विशेष सफाई अभियान शुरू। रामगढ़ डीसी के निर्देश पर नगर परिषद रामगढ़ द्वारा 1 जुलाई से 15 जुलाई तक विशेष सफाई अभियान चलाया जा रहा है। इस विषय पर बात करते हुए नगर परिषद के कार्यपालक पदाधिकारी सुरेश यादव ने कहा कि इस अभियान के शुरू होने के पूर्व में ही नगर परिषद की टीम के द्वारा सभी वार्डों में मानसून के मौसम को देखते हुए नालियों की सफाई करवाई दी गई है। पाकुड़ होमगार्ड हाई कोर्ट जाएंगे। पाकुड़ जिला के नव चयनित होमगार्ड प्रशिक्षण कराए जाने की मांग को लेकर हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाएंगे। यह जानकारी समाहरणालय में जुटे नव चयनित होमगार्ड मनीष कुमार इत्यादि ने दिया। उन्होंने बताया कि 15 नवंबर 2018 को मेरिट लिस्ट के आधार पर तीन सौ उनचालीस होमगार्ड अभ्यर्थी के चयन की सूची प्रकाशित की गई थी। जिला समादेष्टा गृह रक्षा वाहिनी के कार्यालय से सभी नवचयनित होमगार्ड को प्रशिक्षण में जाने से पूर्व वर्दी सिलवाने का निर्देश भी दिया गया था। साथ ही सभी अभ्यर्थियों से आठ हजार रुपये लेकर वर्दी वगैरह अन्य जरूरी सामान भी दिए गए थे। रामेश्वर मुर्मू की हत्या के आरोपियों को जल्द गिरफ्तार करे राज्यपाल। झारखंड की राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने मंगलवार को पुलिस महानिदेशक एम वी राव को राजभवन बुलाकर उनसे शहीद सिद्धू कान्हो के वंशज रामेश्वर मुर्मू की हत्या की घटना जानकारी ली। राज्यपाल ने इस घटना को अत्यंत दुर्भाग्यपूर्ण बताते हुए कहा कि इस प्रकरण में सभी दोषी व्यक्तियों को शीघ्र पकड़कर उनके विरुद्ध कानूनी कार्रवाई की जाए। लोहरदगा में डीसी ने गरीब कल्याण योजना को लेकर बैठक की। लोहरदगा डीसी आकांक्षा रंजन की अध्यक्षता में बुधवार को गरीब कल्याण रोजगार अभियान को लेकर समीक्षा बैठक की गई। बैठक में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण रोजगार अभियान के मुख्य उद्देश्य प्रवासी श्रमिकों को तत्काल रोजगार उपलब्ध कराने, गांवों में लोकल कल्याणकारी कार्यों से संतृप्त करना, दीर्घकालिक जीविकोपार्जन के अवसर उत्पन्न करना सहित अन्य योजनाओं में प्रवासी श्रमिकों को रोजगार उपलब्ध कराना जैसे मुद्दे पर चर्चा की गई। मुख्यमंत्री ने परमवीर चक्र विजेता अब्दुल हमीद की जयंती पर श्रद्धांजलि दी। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने परमवीर चक्र विजेता अमर शहीद वीर अब्दुल हमीद की जयंती पर उन्हें शत शत नमन किया। मुख्यमंत्री ने कहा, उन्नीस सौ पैंसठ के भारत पाकिस्तान युद्ध में दुश्मनों के खिलाफ अदम्य वीरता का परिचय वीर अब्दुल हमीद जी ने दिया था। उन्होंने अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए अपने प्राणों की आहुति दी थी। देश उनके बलिदान का सदैव ऋणी रहेगा।
ऑस्ट्रेलिया ने झारखंड में शिक्षा, खेल, स्वास्थ्य, खनन क्षेत्रों में झारखंड सरकार के साथ मिलकर कार्य करेगा। भारत में ऑस्ट्रेलिया के हाई कमिश्नर बैरी ओ फॉरेल ने बुधवार को मुख्यमंत्री Hemant Soren से ऑनलाइन संवाद किया। ऑस्ट्रेलिया हाई कमिश्नर ने झारखंड में शिक्षा, खेल, स्वास्थ्य, खनन समेत विभिन्न क्षेत्रों में झारखंड सरकार के साथ मिलकर कार्य करने की इच्छा जताई है। रिम्स को झारखंड मेडिकल यूनिवर्सिटी बनाएगी हेमंत सरकार, मंत्री। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि झारखंड में मेडिकल यूनिवर्सिटी होगा, यहाँ से डॉक्टर तैयार होंगे। अब प्रदेश के बच्चों को डॉक्टरी की पढ़ाई करने के लिए बाहर नहीं जाना होगा। उन्होंने उनका ब्लूप्रिंट भी तैयार कर लिया है। मेडिकल डायलॉग्स की रिपोर्ट में कहा गया है कि झारखंड के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल Rajendra institute of medical science को अपग्रेड करके इसे विश्वविद्यालय का दर्जा दिया जाएगा। इसका नाम झारखंड मेडिकल यूनिवर्सिटी होगा। धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही। कल से आपको 25 वीडियो मिलेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। Thank you.